हाय एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर, जो कि आपके ugc NET के देखा जाए बाद आपके जॉब से जुड़ी हुई है। आपको बता दें कि नेट के बाद बहुत सारे लोग एक ऐसी गलती कर बैठते हैं जिससे कि उनके कैरियर के ऊपर देखा जाए एक ग्रहण सा लग सकता है। वो गलती क्या है आपको हम बताने वाले हैं कि देखिए, जैसे कि जब नेट का एग्जाम क्वालिफाई कर लेते हैं आप लोग, तो मैक्सिमम लोग जो होते हैं वो प्राइवेट डिग्री कॉलेज में जॉब करना स्टार्ट कर देते हैं और प्राइवेट डिग्री कॉलेज में अपने विषय से असिस्टेंट प्रोफेसर के पद पर कार्य करते हुए दो साल से ज़्यादा का जब अनुभव हो जाता है तो वो लोग अप्रूवल कराने के लिए यानी कि अनुमोदन कराने के लिए इच्छुक हो जाते हैं। और डिग्री कॉलेज में अगर आपके विषय से सीटें खाली होती हैं तो आप विश्वविद्यालय को देखा जाए तो अपना डेटा भेजते हैं और आप कहते हैं कि हम अनुमोदन कराना चाहते हैं इस विश्वविद्यालय में, सॉरी इस डिग्री कॉलेज में। अब विश्वविद्यालय एक इंटरव्यू कंडक्ट कराती है किसी निश्चित डेट को और उस इंटरव्यू के माध्यम से आपको उस प्राइवेट डिग्री कॉलेज में आधिकारिक तौर पे असिस्टेंट प्रोफेसर के पोस्ट पे नियुक्त कर देती है आपके संबंधित विषय के आधार पर। यानी आपको प्राइवेट डिग्री कॉलेज में कार्य करने के लिए अनुमति दे देती है ऑफिशियल तौर पे विश्वविद्यालय, जिससे कि आपको बहुत सारे पावर मिलते हैं गवर्नमेंट जो असिस्टेंट प्रोफेसर होते हैं उनकी तरह। जैसे कि आपका देखा जाए तो विश्वविद्यालय की जब परीक्षाएँ होती हैं तो किसी डिग्री कॉलेज पे आपको देखा जाए तो एग्जाम ऑब्जर्वर के तौर पे नियुक्त करवा दिया जाता है विश्वविद्यालय के द्वारा। या देखा जाए तो जो वाइवा होता है यूनिवर्सिटी के द्वारा जो वाइवा कंडक्ट कराया जाता है बच्चों का, डिग्री कॉलेज के बच्चों का, उसमें आपकी ड्यूटी लगवा दी जाती है। इसके अलावा जब विश्वविद्यालय का एग्जाम खत्म हो जाता है तो कॉपी चेकिंग में ड्यूटी आपकी डाल दी जाती है। तो इन सभी चीज़ों के माध्यम से देखा जाए तो जो आपको सैलरी दिया जाता है पर मंथ का डिग्री कॉलेज के द्वारा, उसके अलावा विश्वविद्यालय से आपको बहुत सारे देखा जाए एक्स्ट्रा देखा जाए पैसे कमाने का मौका मिल जाता है, जिससे कि आपको वार्षिक तौर पे लाखों रुपए का फायदा होता है आपके सैलरी के अलावा। तो इसके लिए बहुत सारे लोग देखा जाए इच्छुक रहते हैं और वो लोग क्या करते हैं कि किसी एक डिग्री कॉलेज में, प्राइवेट डिग्री कॉलेज में अपना अनुमोदन करा लेते हैं। लेकिन लाभ के चक्कर में क्या होता है कि आप किसी और भी देखा जाए कॉलेज में अनुमोदन कराना चाहते हैं, लेकिन पहले के समय में ये बहुत आसान था, पॉसिबल था, क्योंकि पहले आधार कार्ड नहीं था, पहले देखा जाए डिजिटल तौर पे आपका अनुमोदन रजिस्टर नहीं होता था। लेकिन आज के दौर, दौर में देखा जाए तो हर चीज़ें डिजिटली हो गई हैं। तो जब आपका आज के समय में अनुमोदन होता है तो आपका आधार कार्ड नंबर लिया जाता है, इसके अलावा आपके ugc NET का सर्टिफिकेट का नंबर इत्यादि सब चीज़ें ऑनलाइन देखा जाए दर्ज कर दी जाती हैं विश्वविद्यालय के डेटा में। अब जैसे ही आप किसी दूसरे डिग्री कॉलेज में अनुमोदन कराना चाहेंगे तो विश्वविद्यालय में आपका डेटा ऑलरेडी उपलब्ध रहेगा, जिससे कि आपका पता चल जाएगा कि एक जगह पे आपका अनुमोदन ऑलरेडी चल रहा है, तो आपका अनुमोदन फिर नहीं हो पाएगा। चलिए ये बात करते हैं कि आप किसी अलग विश्वविद्यालय से संबंधित, यानी एक विश्वविद्यालय जैसे कि मान के चलिए लखनऊ यूनिवर्सिटी है, आपने अनुमोदन करा लिया है, अब आप चौधरी चरण सिंह मेरठ सीसीएस में आप अनुमोदन कराना चाहते हैं, चौधरी चरण सिंह से जुड़े हुए किसी डिग्री कॉलेज में आप अनुमोदन कराना चाहते हैं और डिग्री कॉलेज वाले ने कह दिया चलिए हम आपको देखा जाए तो नियुक्त कर देंगे कागज़ में, आप फ़ायदा लेते रहिएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा, हम आपका हर चीज़ें करवा देते हैं। तो देखिए ऐसा बिल्कुल मत करिए। क्यों? क्योंकि जब चौधरी चरण सिंह के विश्वविद्यालय में आपका इंटरव्यू मान लीजिए कंडक्ट होगा और किसी कॉलेज से आप जाएंगे कि हम इस कॉलेज पे ऑलरेडी पढ़ाते हैं, हमारा अनुमोदन करवाना है यहाँ पे, और इंटरव्यू जब कनेक्ट, कंडक्ट होगा तो आपका आधार कार्ड, आपका NET का सर्टिफिकेट जैसे डिटेल्स डाले जाएंगे वैसे ही पता चल जाएगा कि आप किसी और विश्वविद्यालय में देखा जाए तो अप्रूव्ड हैं, अप्रूवल आपका हो चुका है। तो अब ये गलती मत करिए, इससे आपकी समस्या हो सकती है। ठीक है, अब आप कहेंगे कि चलिए भाई राज्य के बाहर किसी दूसरे राज्य में कर लिया जाए, यूपी से बाहर आप झारखंड के जुड़े हुए कि, किसी विश्वविद्यालय से संबंधित कॉलेज में अप्रूवल करा लें, तो भाई इतना आप नहीं कर पाएंगे कि एक समय पे आप दूसरे राज्य में जाके एग्जाम इत्यादि की कॉपियां चेक कर लें और एक समय में आप अपने राज्य से संबंधित डिग्री कॉलेज में आप कॉपी चेक कर लें, कॉपी चेक कर लें, काम कर लें, डिग्री कॉलेज में पढ़ा लें, ऐसा नहीं हो सकता। अब डिजिटली सब चीज़ें हो गई हैं, आपके लिए समस्या हो सकती हैं। ठीक है, और भविष्य में ऐसा होने पे हो सकता है आपके सर्टिफिकेट को भी देखा जाए ब्लैक लिस्टेड कर दिया जाए, तो ऐसी समस्या आ जाने पे आप लोग परेशानी में पड़ सकते हैं। तो हम आशा यही करते हैं कि सही रास्ते पे लीगल तौर पे आप काम करिए और फ़ायदे लें। हाँ, आप किसी डिग्री कॉलेज पे देखा जाए एक डिग्री कॉलेज पे अनुमोदन करा लेते हैं, आप पढ़ाने नहीं जाते हैं, डेटा आपका वहाँ पे उपलब्ध है, आपकी जगह कोई और पढ़ा रहा है, तो ये काम चल सकता है। लेकिन चार जगह आप अप्रूवल मत कराइए। ये फ़ायदे जो लोग आपको देना चाहते हैं और आप फ़ायदे लेना चाहते हैं, इससे आपको एक बड़ी समस्या देखा जाए फेस करनी पड़ जाएगी भविष्य में। ओके, तो आशा करते हैं आज के वीडियो के माध्यम से आपको चीज़ें समझ में आ गई होगी और इससे जुड़ा कोई भी क्वेश्चन आपको पूछना पूछ सकते हैं। और जब तक कि नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट नहीं लाते हैं, thanks for watching educational channel. आप, आप सभी का दिन बहुत बहुत शुभ हो।